प्यारे बच्चों, चलिए आज के क्लास में आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। आज हम लोग पढ़ेंगे बच्चों बीए भाग दो का, बीए भाग दो प्रथम प्रश्न पत्र, आज़ादी के बाद भारतीय युद्ध कला या बंटवारे के बाद भारतीय युद्ध कला, या हम कह सकते हैं बच्चों 1947 के बाद भारतीय युद्ध कला। ठीक है बच्चों, चलिए इसमें हम लोग पढ़ेंगे आज 1965 अर्थात 1965 का के युद्ध के बारे में। ठीक है, ये युद्ध कब से प्रारंभ हुआ, क्या-क्या विवाद था, कैसे हुआ, ठीक है, इसके बारे में हम लोग आज पढ़। ठीक है बच्चों, तो बगैर देरी किए हुए हम लोग चलते हैं अपने प्रमुख चैप्टर पर, भारत पाक संघर्ष 1965। ठीक है बच्चों, सबसे पहले हम इसकी पृष्ठभूमि के बारे में जानना चाहेंगे, आपको बताएंगे। ठीक है, पृष्ठभूमि, चलिए पृष्ठभूमि हम पढ़ लेते हैं। उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद वार्ता के द्वारा ब्रिटिश एवं अमेरिकी प्रयास द्वारा कश्मीर समस्या समाधान का प्रयास प्रारंभ हो चुका था। ठीक है, कश्मीर समस्या के समाधान द्वारा प्रारंभ हो चुका था, क्योंकि जो भी युद्ध लड़े गए बच्चों कश्मीर क्षेत्र में ही लड़े गए, चाहे पाकिस्तान से हो चाहे उन्नीस सौ बासठ के चीन में हो। चीन में लद्दाख क्षेत्र वो भी ठीक है कश्मीर का ही एक पार्ट है बच्चों। और उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में सरदार स्वर्ण सिंह एवं भुट्टो की वार्ता का प्रारंभ हुआ, लेकिन कोई हल नहीं निकला। ठीक है बच्चों, कहने का मतलब कश्मीर समस्या के समाधान, क्योंकि कश्मीर समस्या भारत और पाकिस्तान के बीच में थी, वही मुस्लिम जनसंख्या बाहुल्य क्षेत्र होने के कारण, ठीक है, ये वार्ता जो है, कहने का मतलब ये समस्या के बारे में ना जाने कितनी बैठकें आज तक हो चुकी हैं, कोई भी बैठक सार्थक नहीं होता, क्योंकि ना तो कश्मीर को हम छोड़ना चाहते हैं ना पाकिस्तान छोड़ता चाह-, छोड़ना चाहता है। इसलिए अगर जो है जब थोड़ी सी नरमा गर्मी अगर नहीं हो सकती तो कोई भी वार्ता सफल नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी। ठीक है बच्चों, कहने का मतलब उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद भी वार्ता के द्वारा ब्रिटिश और अमेरिकी प्रयास कश्मीर समस्या के समाधान के लिए लगा हुआ था। उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में सरदार स्वर्ण सिंह और भुट्टो, ठीक है बच्चों, कौन भुट्टो? जुल्फिकार अली भुट्टो।
की वार्ता, ये भी नहीं है बच्चों, ये बच्चों है की वार्ता का दौर प्रारंभ था। कोई भी वार्ता प्रारंभ हुई दोनों के बीच में कश्मीर संबंधित, लेकिन कोई हल नहीं निकला, क्योंकि पाकिस्तान को क्या था, पूरा कश्मीर चाहिए था। ठीक है, उसने अपने अधिकृत कश्मीर का दो दशमलव तीन प्रतिशत चीन को दे दिया, जो भारत के लिए अपमानजनक था। चीन को बच्चों दे दिया, क्यों दे दिया आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान अगर अकेले ना पड़े, पाकिस्तान से अगर भारत का युद्ध होता है तो चीन इस मैटर पर कम से कम चीन पाकिस्तान का समर्थन करे, इसीलिए वो अक्साई चीन का क्षेत्र जो है चीन को दे दिया। पाकिस्तान ने कश्मीर को हड़पने के लिए ऑपरेशन जिब्राल्टर के तहत कश्मीर में घुसपैठ की। बच्चों उन्नीस सौ पैंसठ की जो घुसपैठ हुई वो ऑपरेशन जिब्राल्टर, और बाकी 1947 के में जो घुसपैठ हुई उसको बोला जाता है ऑपरेशन गुलमर्ग। ठीक है, ऑपरेशन गुलमर्ग। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। उन्नीस सौ बासठ में चीनी आक्रमण को पाकिस्तान ने उचित ठहराया। ठीक है भाई, दोस्त तो है ही, उचित तो ठहराएगा ही। 26 मार्च उन्नीस सौ पैंसठ को पाकिस्तान चीन सीमा समझौता, ताकि चीन पाकिस्तान का साथ दे। ठीक है बच्चों, दूसरी ओर अमेरिका भी दबाव बना रहा था कि वह भारत को कश्मीर समस्या पर समझौते हेतु मजबूर करे। भारत के ऊपर दबाव बना रहा था अमेरिका। और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विल्सन के प्रयास से कच्छ में भारत पाकिस्तान की सीमा का निर्धारण शांतिपूर्ण ढंग से हो गया था, लेकिन शायद पाकिस्तान को यह समझौता मंजूर नहीं था। तभी तो बच्चों उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध में जो प्रमुख कारण था वो कच्छ विवाद से ही प्रारंभ हुआ था। ठीक है, अब कच्छ विवाद क्या था, चलिए थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। ये कच्छ का रण क्षेत्र, कच्छ के रण क्षेत्र को लेकर विवाद था बच्चों। ये क्या था रण क्षेत्र, उन्नीस सौ पैंसठ का भारत पाक संघर्ष के प्रारंभ का कारण था। ठीक है, और देखिए कच्छ क्षेत्र में विवाद क्या था, वास्तव में इसको मिलना किसको चाहिए इसके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं आगे। कच्छ का ये रण क्षेत्र 320 मील लंबा और 60 मील चौड़ा है। ठीक है बच्चों, कच्छ का रण क्षेत्र 320 मील लंबा और 60 मील चौड़ा है। इसका क्षेत्रफल कुल चौरासी सौ वर्ग मील है। ठीक, बहुत छोटा क्षेत्र नहीं है बच्चों।
यह क्षेत्र गुजरात राज्य, कहने का मतलब भारत और सिंध के बीच में है, अर्थात गुजरात और सिंध के बीच में है, जो कि गुजरात राज्य भारत में है और सिंध पाकिस्तान में। एक प्रकार से ये बफर स्टेट जैसी स्थिति है इसकी, लेकिन फिर भी ये भारतीय भाग का हिस्सा पहले से ही बना हुआ था। करण क्षेत्र जो है ये कच्छ के राजा के अधिकार में था, जो कि 1945 में आज़ादी के समय कच्छ राज्य का भारत में विलय कर दिया। जब कच्छ राज्य के अधिकार में था तो कच्छ राज्य का विलय जो है, विलय के साथ ही ये कच्छ भी और कच्छ का रण क्षेत्र भी ये भारत का अंग बन चुका था। ठीक है बच्चों, भाई कच्छ जो है कच्छ के राजा के अधिकार में था और कच्छ के राजा ने भारत में विलय कर दिया, तो विलय के साथ ही कच्छ का जो क्षेत्र, रण क्षेत्र था वो भी भारतीय हो गया। ठीक, अब देखिए ब्रिटिश राजा, ब्रिटिश भारत में भी कच्छ और सिंध के राजाओं के बीच इसी क्षेत्र को लेकर कई बार युद्ध हुआ, पर 1914 में ब्रिटिश सरकार ने यह फैसला कर दिया कि यह क्षेत्र कच्छ के राजा के अधीन रहेगा। ठीक है बच्चों, और आज़ादी के बाद पाकिस्तान ने यह कहना प्रारंभ किया कि रण क्षेत्र सिंध प्रदेश का था, रण क्षेत्र सिंध का था, इसलिए यह क्षेत्र पाकिस्तान को मिलना चाहिए। जबकि भारत सरकार का कहना है कि यह क्षेत्र कच्छ के राजा का है, इसलिए यह पूर्णतया इस समय भारतीय क्षेत्र बन चुका है। ठीक है बच्चों, और अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ में पाक सेना की या पाकिस्तानी सेना की दो टुकड़ियाँ कश्मीर क्षेत्र में घुस आईं और कई भागों पर इन्होंने अधिकार कर लिया और अप्रैल से जून महीने तक ये संघर्ष की कार्रवाई चलती रही। इस बीच भारतीय जवानों ने शत्रु से अपनी चौकियों को छीन भी लिया। कहने का मतलब प्रारंभ में इन्होंने घुसपैठ किया, ऑपरेशन जिब्राल्टर के तहत कार्रवाई करते हुए भारतीय क्षेत्रों में कुछ पे अधिकार कर लिया, लेकिन उसी बीच में इसी महीने में भारतीय जवानों ने अपनी जो है अधिकृत चौकियों को इन्होंने उनसे छीन भी लिया। और 30 जून उन्नीस सौ पैंसठ को ब्रिटिश प्रधानमंत्री विल्सन के प्रयास से युद्ध विराम समझौता लागू हो गया। ठीक है बच्चों, और दोनों पक्ष 1 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ की स्थिति में वापस चले गए। ठीक है बच्चों, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कच्छ में घुसपैठ के साथ साथ पाकिस्तान ने और कौन सी नापाक हरकतें की ये भी देख लीजिए। कच्छ में घुसपैठ के साथ साथ पाकिस्तान ने कश्मीर में भी घुसपैठ प्रारंभ कर दी। इसके लिए उसने किया क्या, हजारों पाकिस्तानी घुसपैठियों को चीन की सहायता से गुरिल्ला युद्ध या गुरिल्ला छापामार युद्ध कला में प्रशिक्षित कराया उसने।
कहने का मतलब भारत में घुसने के लिए। आधुनिक चीन का जन्मदाता माओ त्से तुंग को माना जाता है, जो कि चीन के ही थे। इसलिए गुरिल्ला युद्ध कला वहाँ के गुरिल्ला युद्ध कला को अच्छा समझा पाकिस्तान ने, इसलिए वहीं पर उसने ट्रेनिंग दिलाई और भी पक्का मित्र भी था, इसलिए और भी सोने में सुहागा हो जाता है। चलिए देखिए, पाकिस्तान की योजना क्या थी कि वह कश्मीर में घुसकर वहाँ की मुस्लिम जनता को अपने साथ लेकर उनसे विद्रोह कराएगा। विद्रोह कराने के बाद फिर दुनिया को यह दिखाएगा कि कश्मीर की जनता भारत के साथ नहीं रहना चाहती, अर्थात भारत के अत्याचारों से पीड़ित होकर कश्मीर की जनता ने बड़े पैमाने पर विद्रोह कर दिया है और वो भारत के साथ रहना ही नहीं चाहती है और भारत उसके ऊपर बहुत अत्याचार कर रहा है। मुस्लिम जनता है, अत्याचार ज़्यादा कर रहा है। ठीक है बच्चों, और ये भी दिखाना चाहते थे कि वहाँ जो है इन्हीं अत्याचारों के विरोध में वहाँ की जनता ने विद्रोह कर दिया है और विद्रोह का मतलब होता है कि वो भारत के साथ नहीं रहना चाहती, इसलिए वो पाकिस्तान को दे दीजिए, मुस्लिम जनता है, मुस्लिम मुस्लिम शासक मुस्लिम राष्ट्र के साथ ही रहेगी। ठीक है बच्चों, चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं इसमें कश्मीर में संघर्ष या पश्चिमी सीमा पर संघर्ष। ठीक, पाँच अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को हजारों पाक छापामार या पाकिस्तानी छापामार कश्मीर में घुस आए और पाकिस्तान ने रेडियो से यह प्रचार कर दिया कि भारतीय अत्याचारों से तंग आकर कश्मीर की जनता ने बड़े पैमाने पर विद्रोह कर दिया है। और समाचार पाते ही प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री ने सेना को कश्मीर की ओर प्रस्थान करने का आदेश दिया और तेईस अगस्त तक नौ सौ तिरालीस घुसपैठिए मारे गए तथा पैंतालीस घुसपैठिए गोला बारूद के साथ बंदी बनाए गए और भी भारी गोला बारूद के साथ, जैसे बहुत बड़ी तैयारी के साथ वो निकला था, आया था घुसपैठ। पाकिस्तान की ओर से सैनिकों का जत्था बराबर आता रहा और भारत के लिए आवश्यक हो गया कि वह पहले घुसपैठियों के आने वाले मार्गों को बंद करे। ठीक है बच्चों, पहले घुसपैठी जिस मार्ग से आ रहे हैं उसको बंद किया जाए, तो बाकी जो अंदर आ चुके हैं इन पे तो निपट ही लिया जाएगा। ठीक, 25 अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को सेना ने आगे बढ़कर टिथवाल के कुछ सामरिक महत्व के स्थानों पर कब्जा कर लिया। 28 अगस्त को भारतीय सेना के मेजर दयाल के नेतृत्व में हाजी पीर दर्रे पर कब्जा किया गया, जिसमें घुसपैठियों का प्रवेश द्वार बंद हो गया, क्योंकि हाजी पीर दर्रे से ही ये घुसपैठी होकर आ रहे थे। बच्चों, पहाड़ों के बीच में जो दर्रे होते हैं, यही जो है एक प्रकार से इधर से उधर आने जाने का मार्ग होता है। ठीक, अब जब हाजी पीर दर्रे पर भारतीय सेना ने अधिकार कर लिया तो घुसपैठियों का प्रवेश द्वार बंद हो गया और घुसपैठिए आन का आना ही बंद हो गया। ठीक, और पाकिस्तान और घुसपैठियों के बीच संचार रेखा कट गई। ठीक है बच्चों, चलिए। और एक सितंबर को पाकिस्तान ने 800 टैंक और भारी तोपखाने से छंब क्षेत्र पर धावा किया। आक्रमण इतना तेज था कि भारतीय सैनिकों को पीछे हटना पड़ा। ठीक है, भारतीय सैनिकों को पीछे हटना पड़ा और पीछे हटते हुए भी भारतीय विमानों ने, विमानों के हमले में तेरह पाक टैंक क्षतिग्रस्त हो गए। ठीक है बच्चों, तीन से चार सितंबर तक भारतीय हवाई हमले में चार अमेरिकी फाइबर जेट विमान नष्ट हो गए और पाँच सितंबर को पाकिस्तान द्वारा नया मोर्चा खोला गया, जिससे, जिसमें अमृतसर एवं हलवारा हवाई अड्डों पर बमबारी की गई। और 6 सितंबर को पाकिस्तान के प्रत्येक मोर्चे पर, पाकिस्तान को प्रत्येक मोर्चे पर हार का सामना करना पड़ा और भारतीय जाट बटालियन इच्छोगिल नहर पार करके लाहौर के वाह इलाके में पहुँच गई। ठीक है बच्चों, 6 सितंबर को भारतीय विमानों ने पाकिस्तान के चकराता एवं सरगोधा हवाई अड्डों पर बमबारी करके उसे बुरी तरह से ध्वस्त कर दिया। इसमें 20 पाकिस्तानी विमान भी नष्ट हो गए। संभवतः जो उस समय हवाई अड्डे पर जो विमान खड़े थे वे सभी बमबारी में वो भी नष्ट हो गए और हवाई अड्डा भी नष्ट हो गया। ठीक है बच्चों, 10 सितंबर को भारतीय विमानवादी तोपों ने तीन पाक जेट विमानों को मार गिराया। 14 सितंबर को भारतीय विमानों ने लाहौर पर नभ प्रभुत्व स्थापित कर लिया। ठीक है बच्चों, अर्थात नभ प्रभुत्व आप लोग जानते ही होंगे, अपनी उड़ान को बरकरार रखना और दूसरे की उड़ान को रोक देना, वही कहते हैं प्रभुत्व। प्रभुत्व का मतलब क्या होता है? जो कार्य हम चाहें कर लें, लेकिन जिसको हम ना चाहें वो ना करने पाए। अब देखिए, 16 सितंबर को चीन ने अल्टीमेटम दिया कि भारत तीन दिन के अंदर तिब्बत और सिक्किम सीमा पर से अपने सैनिक अड्डे हटाए, अन्यथा वह आक्रमण कर देगा। लेकिन तीन दिन बाद भी चीन ने कोई कार्रवाई नहीं की। यदि चीन युद्ध में कूद पड़ता तो संभवतः उस समय तृतीय विश्व युद्ध होने की संभावना थी। सत्रह सितंबर को सियालकोट के भयंकर टैंक युद्ध में तीस पाकिस्तानी जेट नष्ट टैंक नष्ट हो गए।
ठीक है बच्चों, भयंकर टैंक युद्ध में तीस पाकिस्तानी टैंक नष्ट हो गए। और 21 सितंबर को भारतीय जाट बटालियन ने एक पाक पैदल बटालियन तथा तोपखाने को समाप्त कर दिया। ठीक है बच्चों, और चीन के अल्टीमेटम में के बाद के होगा बच्चों, 20 सितंबर को सुरक्षा परिषद ने 22 सितंबर तक युद्ध बंद करने का एक प्रस्ताव पारित किया और 23 सितंबर को प्रातः साढ़े तीन बजे युद्ध बंद हो गया। ठीक है बच्चों, युद्ध बंद हो गया। इस युद्ध में पाकिस्तान ने भारत की 190 वर्ग मील तथा पाक भारत ने पाकिस्तान की 700 वर्ग मील भूमि पर अधिकार कर लिया। इस युद्ध में चार सौ बासठ पाकिस्तानी टैंक नष्ट हो गए। पाकिस्तानी टैंक क्या थे बच्चों? वे सभी अमेरिकन टैंक थे। ठीक, अमेरिकन टैंक थे, पाकिस्तान को अमेरिका ने दिया था, जिसमें 236 जो है पैटर्न टैंक थे जिसे अमेरिका ने दिया था। बाकी कुछ पाकिस्तानी रहे होंगे जो पुराने ज़माने में जो खरीदे थे वही रहे होंगे। चलिए अगला है इसमें बच्चों, ये चैप्टर चूँकि लंबा हो जाएगा इसलिए जो है आगे के लिए बच्चों हम दूसरे वीडियो बना देंगे।